सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप सभी अच्छे होंगे। तो गाइज आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ कि आप जो है L&T की तरफ से जो है वैकेंसीज निकाली गई हैं और आप कैसे यहाँ पे अप्लाई कर सकोगे। मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहना। बट अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको पता है मैं अपने चैनल पर इसी तरह से प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब की अपडेट लाते रहता हूँ। तो दोस्तों आज की जो वैकेंसीज निकाली गई हैं वो आ रही है हमारी तरफ से L&T की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, Larsen & Toubro company की तरफ से वैकेंसीज निकाली गई हैं और यहाँ पे जो आपकी डायरेक्ट भर्ती रहने वाली है, बेस्ट अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। एंड यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे। एंड इसमें फ्रेशर और एक्सपीरियंसेस कैंडिडेट दोनों ही इसमें एलिजिबल होंगे, ठीक है। और टोटल पोस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो आठ सौ उनसठ टोटल पोस्ट यहाँ पे निकाली गई हैं। अगर आपकी भी qualification tenth, twelfth, I T I, B E, B Tech या फिर आपने Diploma वगैरह कर रखा है, ये जो आप फॉर्म देख रहे हैं इस तरह से आपको फॉर्म को जो है फिलअप करना होगा Larsen & Toubro company का, ठीक है। और सैलरी यहाँ पे देख सकते हो जो कि काफ़ी बेहतरीन आपको सैलरी मिल रही है, जो कि यहाँ पे पैंतालीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ यहाँ पे सैलरी प्रोवाइड कराई जा रही है। दोस्तों अगर आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, और हाँ Telegram को जाकर ज्वाइन नहीं किया है जाकर के कर लेना, वहाँ पे मैं जॉब की अपडेट सबसे पहले आपको दे देता हूँ।
सो गाइस जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और इसके ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से मैं आपको पूरा प्रोसेस जो है स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। Larsen & Toubro company की ऑफिशियल ये वेबसाइट है, यहाँ पे करियर के माध्यम से मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरह से यहाँ पे वैकेंसीज को आप फाइंड कर सकते हो, ठीक है। ऑल कैटेगरी के लिए यहाँ पे कौन-कौन एलिजिबल रहेगा और क्या-क्या यहाँ पे क्वालिफिकेशंस मांगी गई हैं, पूरा प्रोसेस मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो L&T की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा इसके कैरियर के पेज के माध्यम से, ठीक है, पूरा प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इसकी बेसिक डिटेल्स के बारे में जान लेते हैं।
तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताने वाला हूँ एक इंटरेस्टिंग प्लेटफॉर्म के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपका भी ड्रीम है एक अच्छी सैलरी के साथ में जॉब पाने का, तो आज ही फ्री में टेस्ट दे करके Relevel के माध्यम से आप एक अच्छी जॉब ले सकते हो। बहुत से लोग यूपीएससी एग्जाम्स लिखते हैं क्योंकि उन्हें सरकारी नौकरी में सिक्योरिटी होती है। ये बात हम सबके पेरेंट्स से सुन चुके हैं, पर अच्छे जॉब सिर्फ सरकारी हो ये ज़रूरी नहीं। What if I told you कि, कि आपको अच्छी जॉब्स इसलिए मिल सकता है इवन if अपने करियर के ब्रेक लिया है या फील्ड चेंज करना हो। I know it sound impossible but हो सकता है Relevel की मदद से। बस शुभम सागर को ही देख लीजिए, दुनिया बदलनी थी उनको, तो इंजीनियरिंग के बाद एक साल नौकरी करके उन्होंने यूपीएससी लिखने का ठान लिया, जॉब छोड़ दी और प्रिपरेशन की पूरी तरह लग गए। इसी समय अपने फ्री टाइम में उन्होंने अपना खुद का मैगजीन स्टार्ट किया प्रो रेसलिंग के बारे में, और उनको रियलाइज़ हुआ कि ऐसे एक प्रोडक्ट की प्लानिंग और डेवलपिंग की जर्नी में उनको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने लगा। उनको इंजीनियरिंग वापस नहीं जाना था। अब यूपीएससी और इंजीनियरिंग को पीछे छोड़ के प्रोडक्ट मैनेजमेंट पर दिल आ गया।
पर इस फील्ड में जॉब कैसे मिलेगा? सिंपल है भैया, शुभम ने Relevel का एसोसिएट प्रोडक्ट मैनेजमेंट टेस्ट लिखा और पंद्रह दिनों के अंदर उन्हें जॉब मिल गई प्रोडक्ट मैनेजर का जॉब लेजुकेट्स में, और आज उनके होर्डिंग्स लगाए जा रहे हैं पूरे देश भर में। Relevel से टोटल 60 करोड़ से ज़्यादा वर्थ की जॉब्स डिलीवर हुई हैं। लास्ट मंथ ही 300 प्लस ऑफर्स रिलीज हुए हैं। ये आज सारे ही दूसरे हायरिंग प्लेटफॉर्म्स में से सबसे ज़्यादा हैं एंड इनमें से बहुत से कैंडिडेट्स को होर्डिंग्स भी दिख जाएंगे आपको अक्रॉस इन इंडिया। कुछ दिनों पहले ही Relevel ने नया टेस्ट कैटेगरीज इंट्रोड्यूस किया है कंटेंट राइटिंग का। इसका मतलब आप टोटल नाइन्टीज़ कैटेगरी में अपने कैरियर बना सकते हो across sales, programming, product management, analytics, HR and many more. Also every month अगर आप लीडर बोर्ड्स पर थ्री कैंडिडेट्स हैं तो आपको मिल सकते हैं exciting Apple goodies like MacBook, iPhone और आई वॉच। तो आप किसका इंतजार कर रहे हैं? अभी अपना टेस्ट स्लॉट बुक करो और अपने पसंदीदा जॉब पाओ। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी टेस्ट दे करके अपनी ड्रीम जॉब पाइए। सो गाइस, जैसा कि यहाँ पे देख ही पा रहे हैं, L&T recruitment 2022 fresher candidate, ITI candidate, diploma candidate can fresher candidate can apply in 2022। और यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि L&T की तरफ से जो वैकेंसी निकाली गई है इसमें आपको किस तरह से जो है फॉर्म को आप भर सकते हो, किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो, सारी जानकारी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे देने वाला हूँ। अगर आप यहाँ पे देखोगे शॉर्ट इन्फॉर्मेशन में तो आपको यहाँ पे पूरी जानकारी भी मिल जाएगी कि किस तरह से जो है कंपनी काम करती है एंड कहाँ पे कंपनी का प्लांट है, किस बेस पे भर्ती कराएगी एंड क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखी गई है, सारी आपको जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पे देखने को भी मिल जाएगी। एंड यहाँ पे हम दोस्तों बात करेंगे Larsen and Toubro recruitment 2022 details information के बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो Larsen and Toubro company है, जिसे हम शॉर्ट में जो है L&T company के नाम से भी जानते हैं, जो कि आप सभी लोग जानते भी होंगे। एंड यहाँ पे हम बात करेंगे अप्लाई मोड की, तो अप्लाई मोड आपका कैसे रहने वाला है, तो अप्लाई मोड जो रहेगा the all candidate can apply through online. देख सकते हो यहाँ पे थ्रू ऑनलाइन के माध्यम से ही आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा, जो कि मैं आगे आपको बताने वाला हूँ कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करना है। एंड यहाँ पे कंपनी के बारे में अगर जानना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी का जो, अ, मुख्य कार्यालय कहाँ पर है, कंपनी कहाँ पर स्थापित है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। एंड हम यहाँ पे बात करेंगे पोस्ट नेम की, तो यहाँ पे पोस्ट नेम देख सकते हो जो कि काफ़ी अच्छी जो है आपके लिए पोस्ट यहाँ पे देखने को आपको मिल रही हैं। तो गाइज यहाँ पे अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई जल्दी से कर लेना। एंड यहाँ पे देख सकते हो हु कैन अप्लाई, कौन कौन यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। तो Larsen and Toubro company के लिए अप्लाई करने के लिए जिसमें मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट जो है एलिजिबल होंगे, ठीक है। Larsen and Toubro company के लिए मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल हैं। एंड यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करें हम तो सिलेक्शन प्रोसेस आपका कैसे रहेगा, तो सिलेक्शन प्रोसेस देख सकते हो आपका written exam, HR interview, documents verification, इसी के अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है। एंड गाइज अगर आपने मेरे Telegram को जाकर ज्वाइन नहीं किया है तो जाकर के कर सकते हो। सैलरी की अगर बात करें हम तो सैलरी यहाँ पे देख सकते हो जो कि आपको काफ़ी अच्छी सैलरी मिलने वाली है L&T company की तरफ से। क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड की अगर बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो जो कि यहाँ पे tenth, twelfth, diploma, BE, BTech, BSc, VS, graduation, post graduation, ठीक है, ये आपके पास क्वालिफिकेशन है तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी जो है अपॉर्चुनिटी निकल कर आ रही है। और यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे आपको बेनिफिट्स भी देखने को मिलेंगे। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो, तो और भी अच्छी यहाँ पे सैलरी आपको मिलने वाली है। एंड यहाँ पे बात करेंगे L&T company की तरफ से एज लिमिट के बारे में, तो यहाँ पे देख सकते हो मिनिमम एज आपके 18 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम आयु 36 वर्ष तक होनी चाहिए, ठीक है। और एज रिलेशन की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो एससी और एसटी के लिए 5 ईयर है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 ईयर है एंड पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 10 ईयर रखा गया है। एप्लीकेशन फ़ीस के प्रोसेस के बारे में बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए कोई शून्य शुल्क है, कोई शुल्क नहीं देना होगा। एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए भी शून्य शुल्क है, कोई शुल्क आपको नहीं पे करना होगा। डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड की बात करें तो आपके पास अपने सारे डॉक्यूमेंट्स होने अनिवार्य हैं, जो कि आपके पास B.E, Diploma जो भी हो उनके सारे सर्टिफिकेट मार्कशीट होना अनिवार्य है। आइडेंटिटी प्रूफ में आपके पास आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, वोटर आईडी कार्ड हो या फिर पासपोर्ट हो, ठीक है। और आपके पास फोटो होना चाहिए एंड साथ ही साथ रिज्यूम होना चाहिए। जब आपके पास जब डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे तो आपके पास रिज्यूम होना अनिवार्य है। एंड यहाँ पे दोस्तों हम बात करेंगे सीधा हाउ टू अप्लाई की, तो अप्लाई आपको कैसे करना है, कैसे अप्लाई की प्रक्रिया रखी गई है, चलिए मैं आपको पूरा प्रोसेस बता देता हूँ। सो गाइस अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा ऑनलाइन करने का, ठीक है। वहाँ पे क्लिक करने के बाद आप जो डायरेक्टली इस तरह से ऑनलाइन आ सकते हो गूगल पर, ठीक है। और यहाँ पे आपको दिखेगा गूगल, और गूगल पर आने के बाद यहाँ दिखेगा आपको सर्च बार का ऑप्शन। अब आपको सर्च बार का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको सर्च करना है ऑनलाइन जॉब तक। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो ऑनलाइन जॉब तक आपको टाइप करना है, देन उसके बाद में सर्च करना है। अब सर्च करने के बाद जैसे कि देखोगे यहाँ पे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा ऑनलाइन जॉब तक, देख सकते हो यहाँ पे बड़े बड़े में आपको दिख जाएगा। सिंपली आपको क्या करना है, यहीं पे आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का जो है आपके सामने कुछ इंटरफेस आपको दिखाई देगा। अब जैसे थोड़े से नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शंस दिख जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे देख ही पा रहे हैं L&T recruitment 2022। अब आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। देन यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको अपने सामने जो है बेसिक डिटेल्स आपके सामने ओपन हो जाएंगी, जैसा कि यहाँ पे आप देख ही पाओगे। एंड यहाँ पे बेसिक डिटेल्स ओपन हो चुकी है। अब बेसिक डिटेल्स को हमें पढ़ना जो है बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम बेसिक डिटेल्स नहीं पढ़ेंगे तो हमें कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो इसीलिए आप बेसिक डिटेल्स पढ़ लेना, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। एंड जब नीचे स्क्रॉल थोड़ा करोगे तो यहाँ पे आपको दिखेंगे ऑप्शंस।
जो कि यहाँ पे देख ही पा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन दिखेंगे आपको फ्रेशर्स अप्लाई के लिए, इंजीनियर वगैरह का कोर्स कर रखा है तो उसके लिए, एंड उसका जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे दे सकते हो, एंड Telegram का नोटिफिकेशन मैंने यहाँ पे दे रखा है, ठीक है, लिंक जो है। अब अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे कि आप फ्रेशर वाले कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। एंड क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का जो है पेज आपको दिखाई देगा, जैसा कि यहाँ पे देख ही पा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको आना है, नीचे थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे दिखेगा आपको ओपन पोजिशंस का ऑप्शन, जो यहाँ पे देख सकते हो, और यहाँ दिखेगा ऑल करंट ओपनिंग्स, ठीक है। आपको अगर आप फ्रेशर हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरह का जो है आपके सामने कुछ पेज आउट हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख ही पा रहे हैं, ठीक है। अब आपको थोड़ा सा जो है ऊपर थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको दिखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे जो है फ्रेशर्स के लिए ओपनिंग्स यहाँ पे हो चुकी हैं, और एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पे आप देख ही पाएंगे, ठीक है, जो कि एक्सपीरियंस भी दे रखा है। अब यहाँ पे कोई सी आप वैकेंसी में अप्लाई करना चाहते हो तो उसके सामने आप सेलेक्ट करके जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हो, ठीक है। और कैसे करना है वो मैं आपको आगे बता दूंगा, ठीक है। तो अब इसके बात होगी फ्रेशर्स की बात हो गई। अब हम बात करते हैं एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए। तो एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए क्या करना होगा, देखिए एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है, जो देख सकते हो यहाँ पे इंजीनियर के लिए दे रखा है ना ऑप्शन, इंजीनियर अप्लाइंग, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है।
सो गाइस अगर आप एक्सपीरियंसेस हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा, जैसे कि यहाँ पे देख ही पा रहे हैं, ठीक है। तो आपके सामने एक ऐसा पेज जो है ओपन हो जाएगा, जो कि आप देख सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म हमारे सामने ओपन हो चुका है Larsen and Toubro company का, ठीक है। तो 2022 के लिए, और जो है मैं चलिए आपको पहले बता देता हूँ, यहाँ पे जो इंजीनियर वगैरह है, एक्सपीरियंस वगैरह कर रखा है, उनके लिए ये फॉर्म भरना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा, कैसे आप जो है सबमिट कर सकते हो। तो गाइस जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो अपना यहाँ पे अपना नेम भरना होगा, ठीक है। यहाँ पे अपनी मेल आईडी वगैरह, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, ठीक है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है आपकी वो यहाँ पे दे सकते हो, ठीक है। ऐसा ही आपको जो है सारा विवरण आपको यहाँ पे भरना होगा, कौन कौन सी क्वालिफिकेशन मांगी गई है, कितनी आपकी क्वालिफिकेशन है वो यहाँ दे सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद में यहाँ पे जो आपको जो ऑप्शंस दिखेगा, ठीक है, एजुकेशन क्वालिफिकेशंस का, एंड यहाँ पे आपके लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन आपके पास हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आराम से आप फिल कर सकते हो, ठीक है। तो इसी तरह से आपको फॉर्म को फिलअप करना है। अब फॉर्म को फिलअप करने के बाद आप सो गाइस जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो हमारा पूरा फॉर्म भर के ओपन हो चुका है, हमने पूरा फॉर्म अपना फिल कर दिया है। इसी तरह से आपको भी फिल करना होगा, जो जो डाटा पूछा गया है इस तरह से आपको फिल करना होगा। एंड यहाँ पे देखिएगा आपको अप्लाई का बटन, यहाँ पे अप्लाई बटन पे क्लिक करने के बाद यस कन्फर्म पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो फॉर्म है वो सबमिटेड सक्सेसफुली हो चुका है और हमें जो है ये जो है मेल के माध्यम से हमें कॉन्टैक्ट कर लेगा, ठीक है। तो I hope आपको सारी समझ आ गई होगी।